Hello and welcome to online concept. तो आज मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि जितने भी वैकेंसी आने वाले हैं 2017-2018 में, जो भारत सरकार द्वारा निकाला गया है कि दो लाख तिरासी हज़ार जॉब्स आने वाले हैं। तो मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि कौन-कौन सा पोस्ट पर नई वैकेंसी आने वाले हैं, सबका डिटेल बताने वाला हूँ कि सारा चीज़ मैं इस वीडियो में बात करूँगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले बता दूं कि अगर आप मेरे चैनल को पहली बार विजिट कर रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ये वीडियो आप अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर दीजिए क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है। और अगर आप मेरे Facebook Page में अभी तक जुड़े नहीं हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने उसका लिंक डाल रखा है, आप उस पर जुड़ सकते हैं। वहाँ पर मैं डेली Current Affairs डालता रहता हूँ, इंग्लिश और हिंदी दोनों में। तो चलिए हम लोग अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग ये देख लेते हैं कि अरुण जेटली द्वारा जो फाइनेंशियल मिनिस्टर इस बार बजट में बताए थे कि जितने भी अनएम्प्लॉयमेंट लोग हैं उनको जॉब मिलेगा, ज़रूर मिलेगा 2017 से 2018 तक के बीच में। तो देखिए उस 2017-2018 तक के बीच में हम लोग को दो लाख तिरासी हज़ार वैकेंसी हम लोग को देखने के लिए मिलेगा अलग-अलग डिपार्टमेंट में। तो हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट इसमें है, जैसे कि आपको पता होना चाहिए कि जितने भी एम्प्लॉय लोग हैं इंडिया में वह बत्तीस लाख चौरासी हज़ार, जिसे इंक्रीज कर कर अब करने वाले हैं हैं पैंतीस लाख सिक्सटी सेवन थाउजेंड। तो इसमें हम अप्रॉक्स वैकेंसी इसमें तीन लाख तो मान लीजिए तीन लाख वैकेंसी इसमें निकलने वाले हैं, जिसका मिनिमम एजुकेशन क्वालिफिकेशन होगा टेंथ क्लास तक, ट्वेल्थ क्लास तक, और जितने भी पीजी सबके अलग-अलग तौर पे वैकेंसी निकाले जाएंगे अलग-अलग डिपार्टमेंट से। तो देखते हैं सबसे पहले आपको यहाँ पे मैंने पेपर कटिंग भी दिखा दिया है कि अपने दैनिक जागरण हुए, दैनिक भास्कर हुए, अलग-अलग न्यूज़पेपर द्वारा निकाला गया है कि 2018 तक हम लोग, अ, सरकार द्वारा निकाला जाएगा दो लाख तिरासी हज़ार नई नौकरियां निकाले जाएगी, अलग-अलग विभाग में निकाला जाएगा, जैसे गृह मंत्रालय, पुलिस विभाग में, विदेश मंत्रालय, डाक विभाग में, सारे सारे विभाग में मैं अलग-अलग बात करूंगा इस वीडियो में। तो आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा और पूरा समझिएगा कौन-कौन सा कहाँ कहाँ वैकेंसी निकलने वाले हैं। तो यहाँ पे मैंने एक टाइम्स ऑफ इंडिया का भी कटिंग दिखा दिया है आपको कि यहाँ पे देखिए कौन-कौन सा पोस्ट पे कौन-कौन सा कितने कितने वैकेंसी निकलने वाले हैं और 2015 में क्या था उसका, 2016 में कितना इंक्रीमेंट हुआ है, 2017 में क्या होगा, 2018 तक क्या हो जाएगा। तो हम आगे बात करेंगे जितने भी दो लाख तिरासी हज़ार वैकेंसी निकलने वाले हैं उसका पूरा डिटेल जानेंगे, कौन-कौन सा डिपार्टमेंट में कितने कितने पोस्ट आने वाले हैं।
तो सबसे पहले है होम मिनिस्ट्री, जिसमें 6076 new jobs ऐड किए जाएंगे। तो नेक्स्ट है पुलिस डिपार्टमेंट में भी, पुलिस डिपार्टमेंट में बहुत ही ज़्यादा नंबर में वैकेंसी लाए जाएंगे। तो अगर आप डिफेंस का तैयारी कर रही हैं, पुलिस विभाग के लिए ये सी I S F या बी एस एफ या सी आर पी एफ के लिए तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए खुशखबरी है, उसमें एक लाख अप्रॉक्स वैकेंसी इसमें अनाउंस किए जाएंगे। नेक्स्ट है कि एक्सटर्नल अफेयर्स में से भी वैकेंसी निकाले जाएंगे बहुत सारे, जैसे इसमें जो एक्चुअल जो अमाउंट जो एक्चुअल जॉब्स वैकेंसी है वो है two thousand one hundred nine job jobs 2018 तक इसमें निकाले जाएंगे। तो नेक्स्ट है कि मिनिस्ट्री ऑफ स्किल डेवलपमेंट में भी वैकेंसी निकाले जाएंगे। जो अमाउंट जो इसमें वैकेंसी जो पर्सन हायर किया जाएंगे वो है two thousand seven twenty seven person. Next department है मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन में, जो 2018 तक इसमें हम लोग एक्सपेक्टेड कर रहे हैं कि 1045 new jobs इसमें पोस्ट निकाले जाने वाले हैं। तो नेक्स्ट डिपार्टमेंट है जैसे पोस्ट डिपार्टमेंट, जो अलग अलग विभाग होते हैं उसमें जैसे postal assistant, sorting assistant, multitasking staffs, postman, mail guard, सारे डिपार्टमेंट में निकाले जाएंगे। अप्रॉक्स इसमें 20,000 तक जॉब इसमें निकाले जाने वाले हैं। तो नेक्स्ट है मिनिस्ट्री ऑफ इन्वायरमेंट, जो जिसमें हम लोग दो हज़ार एक सौ पैंसठ जॉब देखेंगे 2018 तक निकलने वाले हैं। तो नेक्स्ट है मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स, जो एक नाइन्टी वन जॉब्स ही इसमें निकालने वाले हैं। लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट जॉब्स रहते हैं ये सब जितने भी मैंने बता रहा हूँ यहाँ पे आपको। तो उसके बाद है माइंस मिनिस्ट्री में तेरह सौ इक्यावन जॉब्स निकलने वाले हैं। उसके बाद department of space, ISRO और डी आर डी ओ में भी जॉब्स निकलने वाले हैं, जो तीन हज़ार सिक्सटी एट new jobs रहेंगे। तो नेक्स्ट है पर्सनल मिनिस्ट्री, जिसमें तेईस सौ सिक्सटी सेवन new jobs निकालने वाले हैं। नेक्स्ट है मिनिस्ट्री ऑफ वाटर सोर्स, जिसमें three thousand six hundred thirty two new jobs निकालने वाले हैं। उसके बाद नेक्स्ट है बहुत ही इंपॉर्टेंट जो आपको जानना है कि वो है इनकम टैक्स डिपार्टमेंट, जिसमें से 2016 से 2017 तक जितने भी एसएससी के फॉर्म भराते हैं उसमें इंक्रीमेंट अब देखने को मिलेगा। जैसे हाल ही में आपने सुना होगा कि 20,000 से ज़्यादा वैकेंसी इस बार एसएससी सीजीएल में निकलने वाले हैं। तो नेक्स्ट है सेंट्रल कस्टम एक्साइज डिपार्टमेंट में भी वैकेंसी को इंक्रीमेंट किया जाएगा पिछले साल के तुलना में। जितने भी वैकेंसी मैंने बताया सारे मैंने एक लिस्ट में यहाँ पे डाल रखा है, आप उसे स्क्रीनशॉट अपने मोबाइल में ले सकते हैं और रख सकते हैं अपने पास। देखिए यहाँ पे सारे home ministry, police department, external affairs ministry, ministry of skill development, intermediate ministry of civil aviation, department of post, ministry of environment, ministry of affairs ministry, जितने भी पोस्ट हैं सारे मैंने यहाँ पे डाल रखा है, आप इसे देख सकते हैं। तो thank you for watching this video. अगर आपको कोई भी इसमें क्वेरी रह गए हैं अभी भी तो आप तो आप कमेंट सेक्शन में हमें कोई भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं। Thank you.